नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसे प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे कि जिसको केलॉइड स्कार्स कहा जाता है। तो यहाँ पे जो हम पीक में देख रहे हैं उस तरह से स्किन के ऊपर इस तरह से निशान बन जाते हैं, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं उस तरह से। तो ये जो निशान है उसको तेज़ी से किस तरह से हटाए जा सकते हैं, कैसे उसका इलाज हो सकता है, तो डिटेल में जानते हैं आज के VIDEO LECTURE में केलॉइड स्कार्स के बारे में। तो सबसे पहले हम सीखेंगे उसके बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन, फिर उसके रीज़न क्या है, क्या सिम्टम्स डेवलप होते हैं, कैसे उसका निदान किया जा सकता है और कौन से अलग-अलग ट्रीटमेंट के ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है। तो सबसे पहले ये जो प्रॉब्लम है उसको समझते हैं कि जिसको केलॉइड स्कार्स कहा जाता है। तो केलॉइड स्कार एक तरह का स्किन पर उठा हुआ निशान है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ये जो आपकी स्किन है इसके ऊपर इस तरह से ये एक निशान बन चुका है कि जिसको हम केलॉइड स्कार्स कहते हैं। और ये होने के बहुत सारे ऐसे रीजंस होते हैं। तो स्पेशली जब त्वचा पर किस तरह से चोट लग जाती है तो वहाँ पे इस तरह के निशान बन जाते हैं, या फिर कोई सर्जरी वगैरह की है तब भी इस तरह के निशान जो है वो बन जाते हैं। तो ये जो है वो एक टाइप के नॉन कैंसरस होते हैं और एक टाइप के फाइब्रस स्किन ट्यूमर से कि इसके लिए कोई कैंसर वगैरह रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो डरने की बात नहीं होती। फिर, अ, जैसे कि ओवरग्रोथ हो जाती है वहाँ के जो स्किन सेल्स होते हैं, पर वो नॉन कैंसरस होते हैं, तो कोई भी यहाँ पे टेंशन करने वाली बात नहीं है। सिर्फ क्या होता है कि एक जो वाउंड हीलिंग की जो प्रोसेस होती है उसमें काफ़ी एग्रेसिवली वो वाउंड हीलिंग का प्रोसेस होता है, तो उसके कारण यहाँ पे ये एक निशान जैसा बन जाता है। और कई बार वहाँ पे हमें उस तरह का एक बम्पी फॉर्मेशन देखने को मिलता है कि जो एक निशान छोड़ देता है वहाँ पे। तो रीज़न समझते तो सबसे पहला जो एक रीज़न है वो एक्ने के कारण हो सकता है। जो एक्ने होता है, पिंपल्स होता है, उसके कारण एक्ने स्कार्स बन जाते हैं। फिर किसी तरह से बर्निंग हुई है स्किन के ऊपर तो भी ऐसे निशान बन सकते हैं। फिर चिकन पॉक्स में, अ, ये एक सिम्टम बन जाता है। फिर जब, अ, अ, कान में किसी भी तरह से कोई आप रिंग पहनने के लिए, अ, जो प्रोसेस करवाते हैं उसमें भी ये, अ, प्रॉब्लम हो सकती है। फिर, अ, स्क्रैचेस पड़ चुके हैं या फिर, अ, वैक्सीनेशन के बाद भी वहाँ पे इस तरह के निशान जो है वो बन सकते हैं। कुछ और ऐसे रीजंस देखें तो इंसेक्ट के बाइट के कारण कि किसी इंसेक्ट ने आपको वहाँ पे काट लिया है, फिर किसी ने टैटू बनवाया है, इंजेक्शन, अ, लगवाया है और इंजेक्शन के बाद उसके कुछ ऐसी रिएक्शन हो गई और उसके बाद भी वहाँ पे केलॉइड स्कार्स के निशान जो है वो बन सकते हैं। फिर कई बार हेयर रिमूवल के बाद भी कुछ लोगों को ये, अ, प्रॉब्लम होती है, माइनर स्क्रैचेस के बाद होता है और एक सर्जिकल इंसिजन्स होते हैं, जैसे कि मान लो कि किसी की सी सेक्शन डिलीवरी हुई है या फिर कोई सर्जरी हुई है शरीर पे और वहाँ पे कट लगाया गया था, फिर वहाँ पे स्टिचेस लिए गए थे, तो उसके बाद वहाँ पे जो है वो निशान पड़ जाते हैं। तो सिम्टम्स हम देखें तो पिंक या फिर रेडिश होते हैं ये जो निशान होते हैं खासकर, तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं पिक में उसके अकॉर्डिंग टू। फिर उनकी ग्रोथ जो है वो काफ़ी फास्ट होती है, क्विक जो है उनकी ग्रोथ होती है। कई बार कुछ लोगों को वहाँ पे इचिंग भी होती है वहाँ और पेनफुल कंडीशन भी प्रोड्यूस हो सकती है। और लुक लाइक ए साइनी, मतलब कि उसके ऊपर एक चमक दिखती है अलग सी, और टच करने पर वो एक सॉफ्ट से होते हैं और जैसे हम रबर को टच करते हैं ऐसे ये स्कार्स जो है वो हमें फील देते हैं। और धीरे धीरे उनका जो कलर है वो डार्क होता जाता है और जो पर्सन है उसको काफ़ी ज़्यादा डिस्कम्फर्ट फील होता है। तो यहाँ पे वीडियो के इमेज में मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसे ही आपको अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो जो हमारी बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट उसको आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। तो ये बुक अब रेडी है, तो ये बुक को परचेस करने के लिए आप दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो आगे समझते हैं कि जब इस तरह के कोई निशान आपके शरीर के ऊपर बन रहे तो उसका डायग्नोसिस कैसे हो सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्किन स्पेशलिस्ट या फिर डर्मेटोलॉजिस्ट को ज़रूर से विजिट करना चाहिए और वहाँ पे वो आपका एक फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं, प्रॉपर चेकअप किया जाता है। आपकी कोई बीमारी रही है या फिर कोई सर्जरी करवाई थी तो उसकी एक प्रॉपर हिस्ट्री आपको पूछी जाती है और पर्सनल हिस्ट्री भी पूछी जाती है कि आप किस तरह के काम करते हैं, किस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, कोई वैक्सीनेशन लगवाई थी या नहीं, कोई इंसेक्ट ने बाइट किया था या नहीं, तो उस तरह से एक प्रॉपर डायग्नोसिस होता है। और लास्ट में एक रीज़न फाइंड आउट करने के लिए स्किन की बायोप्सी भी की जाती है कि जिससे पता चलता है कि ये केलॉइड स्कार जो बना है वो कौन से रीज़न से जो है वो बना है। ट्रीटमेंट के हम अलग अलग ऑप्शंस देखें तो सबसे पहले एक जो ऑप्शन बनता है वो रहता है वाउंड के केयर का, मतलब कि जहाँ पे वो निशान हुआ है उसकी आप अच्छे से केयर करते हैं। फिर क्रीम्स की हम बात करें तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स क्रीम को लगाया जाता है, इंजेक्टेड मेडिसिन आती है, फ्रीजिंग द स्कार ये एक टेक्निक है, आगे हम वीडियो में डिटेल में सीखते हैं सभी के बारे में। लेज़र ट्रीटमेंट, रेडिएशन थेरेपी और सर्जिकल रिमूवल का एक ऑप्शन बन जाता है। तो सबसे पहले आप देखिए कि वाउंड केयर के अंदर क्या आएगा, तो सिंपल जैसे ड्रेसिंग की जाती है तो कॉम्प्रेशन ड्रेसिंग किसी भी इस तरह से कॉटन प्लग को यूज़ करके किया जाता है। और यहाँ पे एक मेन गोल ये है कि रिड्यूस करना है और प्रिवेंट करना है स्कार को, उसके ऊपर प्रेशर डाल के, जिससे उसका जो एक हम देखते हैं कि बम्पी फॉर्मेशन जैसा हो जाता है, रबर जैसा हो जाता है, तो वो हम जो है वो रिड्यूस कर सकें। सेकंड ऑप्शन हमारे पास है वो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स की क्रीम्स का। तो क्रीम्स में हम देखें तो क्लोबेटासोन आएगी, हाइड्रोकॉर्टिसोन है, कैंडिड बी क्रीम है, Betnovate C, Anovate, Clobeta GM cream and Derobin ointment. तो इनमें से कोई भी एक यूज़ किया जा सकता है, एनी वन यूज़ करनी है, ऐसा नहीं कि ये सभी क्रीम कोई अप्लाई करता है, कोई एक क्रीम आप अप्लाई करते हैं रेगुलरली तो भी ये केलॉइड स्कार्स के जो निशान है वो धीरे धीरे कम होने लगते हैं और जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होने लगता है। फिर अगर कुछ दवाइयों से ठीक नहीं होता तो आगे जाके कुछ ऐसे ऑप्शंस बनते हैं जैसे कि इंजेक्टेड मेडिसिन्स। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि जो मेडिसिन है उसको इस तरह से अलग अलग साइड पे लगाया जाता है जहाँ पे ये केलॉइड के स्कार्स बने हैं। और फिर आप देखो तो इंजेक्शन साइड है एक साइड और दूसरी साइड लेज़र साइड है। तो इस तरह से भी मेडिसिन से ये निशान जो है वो कम किए जाते हैं। स्पेशली जहाँ पे ये निशान बने हैं वहाँ एक्सपर्ट्स के द्वारा इंजेक्शन लगाए जाते हैं और स्पेशली उसके अंदर कॉर्टिसोन या फिर जो स्टेरॉइड मेडिकेशंस रहती है और एक्सपर्ट ये इंजेक्शन लगाते हैं और ये प्रॉब्लम को सॉल्व होने में आ, महीने से लेकर छः महीने तक का भी टाइम जो है वो लग सकता है। तो मेनली यह है कि जब भी किसी की इस तरह की ट्रीटमेंट चल रही है तो उसको सब्र करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि रातों रात आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। और महीना भी लग सकता है, छः महीना भी लग सकता है, एक साल जितना भी कई बार आपको इंतज़ार करना पड़ता है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। फिर फ्रीजिंग द स्कार, ये एक ऑप्शन बनता है कि जो स्मॉल केलॉइड स्कार होते हैं उनको रिड्यूस किया जाता है या फिर रिमूव किया जाता है, उनको फ्रीज कर दिया जाता है विथ लिक्विड नाइट्रोजन। और फिर जो क्रायोथेरापी करके एक टेक्निक आती है उसको यूज़ करके जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो ये स्कार्स को जो है वो निकाल देते हैं। फिर जो हमने आगे इंजेक्शन वाली बात की थी उसी तरह से वहाँ पे इंजेक्शन के बजाय लेज़र से भी किया जा सकता है कि जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड के इंजेक्शन्स आते हैं उसके बजाय यहाँ पे यूज़ किया जाता है लेज़र। तो लेज़र मेथड से जो लार्ज केलॉइड स्कैर्स होते हैं उनको फ्लैट किया जाता है और जिसके अंदर पल्स डाई लेज़र सेशंस दिए जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ऊपर वाली साइड तो इंजेक्शन की है, पर नीचे वाली साइड आप देख सकते हैं ये वाली जगह, तो लेज़र साइड पे आप देखो तो जो केलॉइड स्कार्स था उसको फ्लैट कर दिया गया है कि जो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि उसका एक बम्प जैसा हमें दिख रहा है, स्किन के ऊपर जैसे सूजन आ गई है ऐसा दिखाई देता है टेम्परली वो एरिया में। वो आगे जाके थोड़ा निशान तो आपको देखने को मिलेगा, पर जो बम्प जैसा बन गया था वो धीरे धीरे कम हो गया और जो निशान है वो कम्प्लीटली फ्लैट हो चुका है।
और ये जो सेशन है उसमें लग जाते हैं चार से लेकर आठ वीक जितने। तो इंजेक्शन के कंपेयर में ये थोड़ा आपको फास्ट जो है वो एक्शन देता है। तो फिर से यहाँ पे मैं आपको रिमाइंडर देना चाहूँगा कि जैसे हम यहाँ पे ये सीख रहे हैं केलॉइड स्कार्स के बारे में, ऐसे बहुत सारे बीमारियों के बारे में डिटेल में दिया गया है हमारी बुक के अंदर। तो बुक को ऑर्डर करने के लिए यहाँ पे दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। टॉपिक पे वापस आते हैं और समझते हैं कुछ शॉर्ट टेक्निक्स के, जैसे कि आगे हमने देखा था कि जब कान में रिंग वगैरह पहनने के लिए या फिर जो इयररिंग्स जो होती हैं उनके लिए आप जो प्रोसेस करवाते हैं तो उस दौरान कई बार कुछ कॉम्प्लिकेशंस हुए हैं तो रेडिएशन थेरापी के थ्रू भी ये प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है कि जिसके अंदर श्रिंकेज किया जाता है या फिर मिनिमाइजेशन किया जाता है स्कार का low level of x-ray radiation जिसमें यूज़ होता है और uh, कई बार सर्जिकल एक्सीजन किया जाता है स्कैर्स के लिए। सातवां ऑप्शन हम देखें तो सर्जिकली उनको रिमूव ही कर देना। सो स्पेशली सर्जिकली कि आप यहाँ पे देखो कि ये वाले भाग में ये स्कार है ईयर्स के पास, तो सर्जरी के बाद ये वाले पोर्शन में ये दिखाई नहीं देता बिकॉज़ सर्जरी करके वो पोर्शन जो है वो रिमूव कर दिया गया है। और उसकी जो इफेक्टिवनेस हम देखें तो 45 से 100 परसेंट जितनी रहती है, डिपेंड ऑन सर्जन। और uh, मतलब कि आपकी बॉडी कैसे रिएक्ट करती है वो भी यहाँ पे एक फैक्टर अफेक्ट करता है। तो ये था हमारा VIDEO LECTURE केलॉइड स्कार्स के ऊपर। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा है मेरा तो ये वाला वीडियो भी आपको ज़रूर से अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो ज़रूर से देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Good luck and all the best.